ओके गाइस, सो आज ही के दिन पर ये दूसरा वीडियो है जो कि मैं आप लोगों के लिए बना रहा हूँ। वैसे तो नॉर्मली एक दिन का एक ही डिसाइड किया था, मगर ऑलमोस्ट बारह दिन का गैप आ चुका था, तो गैप को भी कवर अप करना है और आप लोगों की इच्छा का भी पूरा ध्यान रखा जाएगा। दैट इज़ वाई ये भी रिकॉर्ड करूँ, इसके बाद शायद हो सकता है कि एक और करी जाए। तो मूवी का नाम है GTMax और ये मूवी आप लोगों को कहीं ना कहीं धूम फ्रेंचाइजी की याद ज़रूर दिलाएगी। So without wasting any time चलिए डायरेक्टली आते हैं इस कहानी की मेन स्टोरी लाइन की तरफ। तो कहानी की शुरुआत डायरेक्टली एक चोरी से होती है, जहां पर तीन लोगों का ग्रुप एक्स बाइक्स को चलाता हुआ बार्सिलोना की गलियों से गुजर रहा था। अब यहां पर इनका पीछा पुलिस कर रही थी और पुलिस का लीडर था लूकस, जो कि इस बार इन एक्स बाइकर्स के ग्रुप को पकड़ना चाहता था, मगर इनकी स्पीड इतनी ज्यादा थी कि कोई भी इन्हें पकड़ नहीं पाता और एट the end ये सभी चोर इनको चकमा देकर वहां से निकल जाते हैं। एंड then यहाँ से कहानी का इंट्रो भी आता है और फिर सीन शिफ्ट होता है प्रेजेंट टाइम में, जहां पर हम देख पाते हैं कि आज के दिन एक बड़ा ही शानदार रेसिंग होने वाला था जीटी डर्ट बाइक्स के थ्रू, जिसे कि जीटी रेसिंग भी कहा जाता है। और जिस प्लेस पर ये रेसिंग होने वाली थी, यहाँ के ओनर मिस्टर करेला, पूरा नाम है डैनियल करेला, इस बार उनका बेटा माइकल करेला भी इस रेस में हिस्सा लेने वाला था और वो ये प्रे करते हैं कि वही जीते जो बेस्ट हो। और फिर रेसिंग की शुरुआत हो जाती है, सभी अपना बेहतरीन प्रदर्शन करते हैं, everyone is try to win this game, मगर जीतेगा तो वही जिसके अंदर होगा दम। तो यहाँ पर माइकल अपना पूरा जोर लगा देता है। खैर काफी देर तक आगे तो रहता है, मगर उसका एक अपोनेंट बहुत ज्यादा फास्ट था, काफी ज्यादा एक्सपीरियंस होल्डर था, इसीलिए वो ये रेस हार जाता है। अब यहाँ पर माइकल के फादर डैनियल को बहुत ज्यादा गुस्सा आता है कि आखिर तू हार कैसे गया, हमारे ऊपर बहुत सारा कर्जा था, इस रेस को जीतने के बाद जो पैसा मिलता है स्पॉन्सर से, तो कम से कम हमारा घर भी बच जाता, रेस ट्रैक भी बच जाता, हमें कोई बाइक्स बेचनी नहीं पड़ती, मगर तूने इस गेम को हरवाकर सारी उम्मीदों पर मिट्टी मार दी। जहां पर इन बच्चों का कहना था कि आखिर आपको हमें बताना तो चाहिए था कि इतना कुछ दाव पर लगा है तो हम थोड़ा और दिल से खेलते, मगर अब बात हद से आगे निकल चुकी थी। वहीं पुलिस डिपार्टमेंट में हम लूकस और हेलेना को देख पाते हैं, जहां लूकस का बताना था कि ये चोर कोई आम चोर नहीं बल्कि काफी ज्यादा प्रोफेशनल है, क्योंकि चोरी करने का स्टाइल इनका बड़ा यूनिक है और ऊपर से किसी ब्रांड की बाइक नहीं चलाते बल्कि एक्स बाइक्स चलाते हैं। अब गाइस आप लोगों को बता दूं कि एक्स बाइक्स वो बाइक्स होती है जिनके अंदर तोड़ा फोड़ी करके, तोड़ मरोड़ करके उनकी चीजों को और भी ज्यादा एनहेंस कर दिया जाता है। जैसे कि कहें कि अपनी नॉर्मल एक्टिवा है, उसका इंजन हटा करके कोई और पावरफुल इंजन लगा दिया जाए, उसमें थोड़ा सिलेंड्रिकल नाइट्रोजन ऑक्साइड भर दी जाए या फिर और भी कुछ गैसेस का यूज कर दिया जाए तो बाइक हवा से बातें करने लगती है। तो इन्हीं का मतलब था एक्स बाइक्स जो ये चोर इस्तेमाल किया करते थे और यही रीजन था कि इन्हें पकड़ना मुश्किल था। वहीं कहानी की दूसरी तरफ उन तीनों में से ही एक चोर एक अमीर आदमी की घड़ी चुराते वक्त, हालांकि लोग उसे पकड़ने की कोशिश करते हैं मगर देन सीन शिफ्ट होता है रात में, जहां पर डैनियल अपने परिवार की चीजों को यानी कि अब अपने पूरे घर को दाव पर लगा देख रहा था और सोच रहा था कि आखिर अब होगा तो क्या, क्योंकि पैसे है नहीं और ऊपर से बच्चे भी नाकारा हैं जो कि रेस को जीत नहीं सकते। अब बेसिकली ये जो डैनियल भाई साहब थे अपने टाइम पर डर्ट बाइक चलाने में बहुत ज्यादा महारत हासिल थी इन्हें, इन्होंने काफी सारी रेसेस जीती थी, कोई भी हारी नहीं थी, उनकी सिस्टर भी ऐसी ही थी। खैर अब एक तरफ जहां पर रेस को हार जाने का गम था, वहीं इनके परिवार में एक डिस्प्यूट और चल रहा था कि आखिर इनमें से बेस्ट रेसर है कौन। तो यहाँ पर जो सोली है यानी कि लड़की माइकल की सिस्टर, वो ज्यादा बेटर राइडर थी, मगर एक एक्सीडेंट के दौरान उसके हाथ में प्लेट्स वगैरह लग गई थी, ऑपरेशन भी लंबा चला था, दैट इज वाई अब उसने राइडिंग छोड़ दी और सिर्फ मैकेनिक गिरी करती है, गाड़ियों को ठीक करना, उन्हें संभालना, रिपेयर वगैरह करना। जब माइकल अपने फादर डैनियल से पूछता है कि आखिर बेस्ट कौन है, तो वो सोली का नाम लेते हैं। इससे अगेन इनके बीच में झगड़ा हो जाता है और ये लोग खाने की टेबल से उठ जाते हैं। अब नेक्स्ट मॉर्निंग अपने परिवार के लिए कुछ पैसे कमाने के लिए ये लोग इलीगल रास्ता अपनाते हैं। इस्माइल नाम का एक शख्स माइकल से कहता है कि मेरे पास तुम्हारे लिए काम है, मैंने तुम्हारी राइडिंग देखी है, तुम्हारी गाड़ी चलाने की स्किल काफी ज्यादा बढ़िया है, हमारे पास कुछ ऐसी बाइक्स हैं जिन्हें हम टेस्ट करवाना चाहते हैं एक अच्छे राइडर के थ्रू, तो अगर तुम ये काम कर पाओ तो हम तुम्हें चार हजार यूरोज देंगे। अब इस बात को सुन करके वो लोग मान जाते हैं और यहाँ पर उन गाड़ियों की टेस्टिंग के लिए आते हैं। सोली ये देखते ही समझ जाती है कि ये बाइक्स कुछ अजीब हैं, यानी कि नॉर्मल बाइकिंग या फिर रेसिंग के लिए इन गाड़ियों को नहीं बनाया गया, जरूर इनसे कुछ बड़ा किया जाने वाला है। अब वो बड़ा क्या किया जाने वाला है वो उसे फिलहाल के लिए पता नहीं था। अब यहाँ पर उसका भाई माइकल गाड़ी को उठाता है, चलाता है और कहता है कि ये तो बहुत ज्यादा भारी है, स्पीड नहीं है, पावर नहीं आ रही है, टॉर्क कम है, इसे चलाना मुश्किल है। जहां पर सोली का कहना था कि हाँ, कुछ टेक्निकल चेंजेस कर देने के बाद में इसकी पावर को बढ़ाया जा सकता है। मगर तभी इस्माइल को पकड़ने के लिए यहाँ पर लूकस आ चुका था, क्योंकि मार्केट में उस अमीर आदमी की घड़ी चुरा कर भागते टाइम उसके फिंगरप्रिंट्स मिल गए थे। दैट इज वाई ये लोग उसे पकड़ने के लिए आए थे, लेकिन वक्त रहते वो वहां से भागने की कोशिश करता है, मगर एक गाड़ी से टकरा कर गिर जाता है, इसलिए पुलिस वाले उसे उठा करके ले जाते हैं। मगर इसी के साथ इन दोनों भाई बहनों की गाड़ी भी जब्त हो जाती है, क्योंकि इस्माइल इनकी गाड़ी लेकर के भागा था। अब एक इलीगल प्लेस पर होने की वजह से ये लोग खुद की बाइक छुड़वा भी नहीं सकते थे, क्योंकि अगर गाड़ी छुड़वाने जाएंगे तो पुलिस वाले इनको भी लपेटे में ले लेंगे कि आखिर तुम वहां पर कर क्या रहे थे। दैट इज वाई ये लोग काफी ज्यादा प्रॉब्लम में आ चुके थे। हालांकि जो चार हजार की बात उनकी इलियास से हुई थी, तो इलियास इनको वो तो देता ही है, ऊपर से इन्हें बीस हजार और देता है, क्योंकि बाइक जो है वो अगवा हो चुकी थी। तो सोली का कहना था कि देखो बाइक तो नब्बे हजार की थी और जितना तुम दे रहे हो उससे हमारा काम बनेगा नहीं। जिस पर इलियास का कहना था कि मैं तुम्हें चालीस नहीं, मैं तुम्हें एक सौ चालीस दूंगा अगर तुम मेरे लिए काम करना शुरू कर दो। वहीं सीन शिफ्ट होता है इन्वेस्टिगेशन रूम में, जहां पर इस्माइल के साथ में लूकस खड़ा था और उससे बातचीत कर रहा था और बोलता है कि आखिर तो अपना जुर्म कब कबूलेगा। जिस पर इस्माइल का कहना था कि मैंने जब कोई चोरी की नहीं है तो मैं अपना जुर्म क्यों कबूलूं और ऊपर से तुम मुझे मार नहीं सकते, मुझे सबसे पहले अपने वकील से बात करनी है, मेरे वकील को बुला करके लाओ तभी मैं अपना मुंह खोलूंगा, तुम्हारे सामने बात भी नहीं करूंगा, जल्दी से जाओ बुला करके लाओ। तो खैर यहाँ पर काफी ज्यादा टाइम वेस्ट होता है तो हम तो करेंगे नहीं, सीधे आते हैं स्टोरी लाइन पर, जहां अब डैनियल जो कि अपनी वाइफ की गाड़ी बेचना चाह रहा होता है, सोचता है कि बेच करके कर्जा थोड़ा कम हो जाएगा, मगर ये कभी समझ नहीं पाया कि आखिर उसकी वाइफ को इस ग्रीन बाइक से इतना ज्यादा प्यार क्यों था। ना तो फ्रेम में इतनी ज्यादा ताकत थी, ना ही इंजन में इतना दम था, और ऊपर से कलर इतना ज्यादा वाहियात, तो आखिर उसकी वाइफ इस बाइक से इतना ज्यादा प्यार क्यों किया करती थी। खैर इस वक्त सूली भी यहाँ पर थी और उस बाइक को देखने लगती है। अब कहीं ये फेवरेट बाइक्स बिक ना जाए पैसों के चक्कर में, इसलिए कमाने के लिए वो सीधा इलियास को कॉल कर देती है और उनके साथ हाथ मिला लेती है। नेक्स्ट डे यहाँ पर आने के बाद में इलियास उसे पूरा प्लान बताता है कि देखो हम लोग चोर हैं, हमें चोरी करनी है, उसके लिए तीन अलग अलग बाइक्स चाहिए, एक जो कि टैंक की तरह ताकतवर होनी चाहिए जिसके अंदर बैरियर्स को तोड़ने की ताकत हो, वहीं दूसरी जिसका सस्पेंशन बहुत ज्यादा अच्छा होना चाहिए, उबड़ खाबड़ ऑफ रोडिंग कैसे भी करके ऊपर नीचे वो चलाई जा सके, और वहीं तीसरी जो कि सबसे ज्यादा फास्ट होनी चाहिए जिसकी स्पीड एकदम फर्राटेदार हो, हमें वैसी गाड़ी बनानी है। तो तुम एक मैकेनिक हो तो काम पर लग जाओ। और इन बाइक्स को बनाने में थियो भी उसकी मदद करने लगता है, मतलब कि इन तीनों चोरों में से थियो एक सेकंड नंबर का चोर था। अब जहाँ एक तरफ ये लोग दिन रात एक करके इन बाइक्स को बनाना शुरू करते हैं, वहीं दूसरी तरफ मिस्टर डैनियल करेला के घर पर पुलिस आ जाती है इस बात की इन्वेस्टिगेशन करने के लिए कि क्या तुम ही वो चोर तो नहीं जिन्होंने पिछले काफी टाइम से इस पूरे शहर की नाक में दम कर रखा है। जहां पर करेला साहब का कहना था कि भाई तू होगा करेला, हम जैसे इज्जतदार नामी गिरामी लोगों पर उंगली उठाने की तूने हिम्मत भी कैसे करी, चुपचाप यहाँ से निकल जा। और रही बात चोरी की, तो पुलिस का काम है चोरों को पकड़ना, ना कि आम इंसानों के साथ में टाइम वेस्ट करना। अब हालांकि डैनियल को लगा तो जरूर था कि उसके बच्चों ने कुछ तो गड़बड़ करी होगी, दैट इज वाई पुलिस यहाँ पर आई है, तो वो अपने बच्चों को धमकाता भी है, मगर उसकी सिस्टर आकर समझाती है अपने भाई को कि देखो बच्चों की परवरिश अच्छी है, ये चोरी नहीं कर सकते तो इन्हें छोड़ दो। वहीं सीन शिफ्ट होता है शाम को, जहां पर अगेन सोली लगी पड़ी होती है अपनी इन बाइक्स को बनाने में, और फाइनली एट द एंड सबसे ज्यादा फास्ट बाइक बनाने में कामयाब हो जाती है, जो कि अभी तक की सबसे तेज बाइक थी। वेल, इसको बनाने के बाद में वो थियो के साथ में थोड़ा बहुत टाइम स्पेंड भी करती है, अपनी पुरानी कहानी बताती है कि कैसे बचपन में जब उसकी माँ गुजर गई तो गुस्से में आकर उसने एक डर्ट बाइक को उठा करके बहुत तेज राइड करना शुरू कर दिया और एक हाई जंप के बाद में स्टेबल कंट्रोल ना होने की वजह से गिर पड़ी, हाथ टूट गया, हॉस्पिटलाइज हो गई। दैट इज वाई हमेशा के लिए राइडिंग छोड़ दी। मगर जैसा कि अब इन चोरों के तीन की टीम में एक चोर गायब था, तो कहीं ना कहीं ये दोनों ही यानी कि इलियास और थियो मिलकर के सोली को अपना तीसरा चोर बनाना चाहते थे, मगर वो कभी भी इनके साथ हाथ मिलाने वाली नहीं थी। वहीं दूसरी तरफ हम देख पाते हैं कि जेल से इस्माइल भाग निकलता है और भाग करके सीधा अपनी टीम के पास पहुंचता है और कहता है कि देखो, हमने काफी टाइम से प्लानिंग करी थी चोरी की और अब वो वक्त आ चुका है जहां पर इलियास का कहना था कि आखिर तू जेल से भागा कैसे, कहीं पुलिस वालों ने तो तुझे नहीं भेजा। अब यहाँ पर इस्माइल सोच में पड़ जाता है कि क्या पता शायद यही प्लान हो पुलिस वालों का कि मुझे भगा करके लोकेशन जान लेने का। अब वो इस सिचुएशन को समझ पाता है कि तभी पुलिस के सायरन की आवाज आने लगी है, यानी कि पुलिस यहाँ पर पहुंचने वाली थी। तो गुस्से में आकर के इलियास इस्माइल को ही जान से मार देता है और गन पकड़ा देता है माइकल के हाथों। अब कहीं माइकल पकड़ा ना जाए इसलिए सोली कहती है कि ठीक है, तुम्हारा तीसरा राइडर बनने के लिए मैं तैयार हूं, मगर मेरा भाई पकड़ में नहीं आना चाहिए। तो अब यहाँ से ये लोग वैसे तो निकल पड़ते हैं पुलिस के आने से पहले, मगर रात को डरे हुए भी होते हैं कि कहीं इस चोरी के दौरान वही पुलिस के हत्थे ना चढ़ जाए। और अब तो नेक्स्ट डे से सोली अपनी पूरी तैयारी करने लगती है, अपनी मॉम की ही वही पुरानी डर्ट बाइक उठा करके अपने उसी रेस ट्रैक पर जहां पर उसने अपना बचपन बिताया है उस पर जबरदस्त प्रैक्टिस करती है। उसके ऊपर अपनी माँ की यादों का ही नहीं बल्कि पिता के लोन का कर्ज, ऊपर से भाई की बेगुनाही का सबूत भी शामिल था। तो इस तरीके से वो पूरी तरीके से लोडेड हो चुकी थी अपनी जिम्मेदारियों से, क्योंकि उसे हर काम करना था, बुआ जी को प्राउड फील करवाना था, पापा का कर्जा चुकाना था, भाई को बेगुनाह साबित करवाना था, एक नाम कमाना था। और अब ढेर सारी तैयारी कर लेने के बाद में वो तैयार थी एक बड़ी चोरी के लिए। अब यहाँ पर वो दिन आता है जहां पर ऑलरेडी इलियास ने एक डबल एजेंट के साथ बात कर ली थी, एक बायर जो कि रशिया से बड़े बड़े मोटे रूबीज यानी कि महंगे रेड डायमंड्स लेकर के आने वाला था, उसकी लोकेशन इनके पास में आ चुकी थी। और इनका प्लान ये था कि कैसे भी करके पहले तो फास्ट बाइक्स के थ्रू इनका रास्ता रोकेंगे, इनकी गाड़ी को किसी और में टकरवा देंगे और फिर गन लेकर के इनके सामने ही खड़े हो जाएंगे और फिर हीरे चुरा करके वहां से टेढ़े मेढ़े रास्तों से भाग निकलेंगे, चाहे भले सामने बैरियर्स आए, कोई भी आए, उसे ठोकते हुए आगे निकल जाएंगे। और बिल्कुल ऐसा ही होता है। मगर मुसीबत की घड़ी वहां खड़ी हो जाती है जहां पर इनके सामने आ चुका था पुलिस डिपार्टमेंट का हेड लूकस, जो कि काफी टाइम से इन एक्स बाइकर्स को पकड़ना चाहता था। एक तरीके से कहें कि धूम मूवी का जय दीक्षित आ चुका था इनके सामने। और अब जाहिर सी बात है रेसिंग बेस्ड मूवी है तो काफी सारा चीज तो आएगा ही। तो यहाँ पर करीब आधे घंटे का चीज आता है जिसे मैं ज्यादा एक्सप्लेन करूंगा नहीं, तो सीधा मेन कंक्लूजन पर आते हैं। इस कंक्लूजन के अंदर इलियास की फाइट होती है लूकस के साथ में। ये लोग एक दूसरे में भिड़ जाते हैं, खूब ज्यादा मार कुटाई होती है और एट द एंड दोनों ही मार मार के थक जाते हैं। इस वक्त हालांकि इलियास का हाथ हथकड़ी से बंधा हुआ होता है। वहां पर सोली भी पहुंच चुकी होती है, जहां इलियास उसे कहता है कि जल्दी से मेरा हाथ खोलो क्योंकि हीरे थियो के पास में है, हमें जल्द से जल्द उसके पास पहुंचना है। जहां पर सोली का कहना था कि उसका बैग मेरे पास है और जब मैंने बैग खोल के देखा तो ये बैग खाली था, यानी कि थियो ने आपको धोखा दे दिया और वो हीरे लेकर के भाग चुका है। तो कहानी के एंड में ये शिक्षा मिलती है कि चोर चोर का कभी सगा नहीं होता, वो भी कभी ना कभी धोखा देता ही। एंड देन कहानी यहाँ से आगे बढ़ती है एक साल, जहां पर अगेन रेसिंग का वक्त आ चला था। इस साल भी जीटी रेस होने वाली थी और यहाँ एक नहीं बल्कि दो दो करेला फैमिली के मेंबर्स यानी कि सोली करेला और माइकल करेला दोनों इस बार रेस में शामिल होने वाले थे। और इस मूवी के पोस्ट क्रेडिट सीन में हम ये देख पाते हैं कि थियो जिसने कि सारे हीरे चुराए थे, वो वहीं पर खड़ा था सूली से मिलने के लिए। यानी कि हो सकता है माइट भी इस GTMax का एक सेकंड पार्ट जरूर आए जहां पर हम अगले नए चोरी को देख पाए। तो गाइज ये मूवी एक्सप्लेनेशन आप लोगों को कैसा लगा? क्या आपको धूम पिक्चर की याद आई या नहीं आई? वेल, मुझे सच कहूँ तो इससे ज़्यादा अपनी इंडिया वाली धूम ज़्यादा पसंद आई, क्योंकि उस मूवी के अंदर एक बड़ी खास चीज़ थी। मुंबई पुणे के बीच में एक जो हाईवे एक्सप्रेस था जिसमें नाइट्रोजन ऑक्साइड लगा करके जो ये भागते थे 200-300 की स्पीड में, तो वो कुछ यूनिक था देखने में। यहाँ पर पहले ऐसा तो कुछ था नहीं, मगर हाँ इस बार वोट तो इंडिया की मूवी धूम को ही जाएगा। तो गाइज आपको ये वीडियो कैसा लगा let me know in the comment section. अगर पसंद आया तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब जाते जाते जरूर करते जाइएगा। ऐसी ही और बेहतरीन मूवीज हम आप लोगों के लिए लाते रहेंगे। सो तब तक के लिए keep watching and stay safe and thank you so much guys for watching this video. मिलते हैं अगले वीडियो में।